हेलो दोस्तो पंजाब पटवारी थे एक्जाम ले आज आपा स्टार्ट करन जा रहे हैं पंजाब जी के दा फर्स टॉपिक जो की है सिख तरम दे दसमे गुरू गुर्गोमिन सिंग जी बारे इंपोर्टेंट जान करी जे एक्जाम पॉइंट ओफ व्यू तो देखे जावे यही टॉपिक बहुत ही जादा इंपोर्टेंट है क्योंकि तो हन्यों पेपर देवीच गुरुगोमिन सिंग जी जरम रचनावा ते उस्तो इलावा उना द्वारा किते गे सिस्क्तर अमली इंपोर्टेंट काम खाल सा पंतबी इस्तापना ते उसतो इलावा उना दवारा लड़ाईयां लड़ियां गईयां जिनने भी यूद लड़ेगे उस बारे कोई ना कोई एक अधा कोईशन देखन्नों मिल दी जान्द है ता इहें टोपिक बहुत ज्यादा इंपोटेंट हो जान्द है पंजाब गोर्मेंट एक्जाम्स ले ता चलो शुरू कर देयां आज टोपिक गुरू गोबिन सिंग जी गुरुबलिं सिंग जी управ कोविन सांद मियां जनम करता हो जोटला ज मैं क्यों रिश्वाईयां पंगे Gosh आवप की खानध ग्ली विच रिशून गयां 10-2 कोभीणा कर दूदों दून्षक किन द आनसा जांद मeteलिगें हूआ ज़ एक्शक 26 विनू गुरु गोपिन सिंग जी दा जनम होया। तो चलो अग्ये देख देयां। गुरु गोपिन सिंग जी दे माता पिता दा नाम। गुरु गोपिन सिंग जी दे माता दा नाम की सी। माता गुजरी आते पिता कौन सान। सिखा दे नोवे गुरु गुरु तेग बहादुर जी उना दी पत्नी दा की नाम सी ता उना दियां तिन पत्नियां सन जीत्तो जी सुंदरी जी अते साहिब देवान जी अगे देख दियां कि उना दे से पुत्तर केड़े केड़े सन उना दे चार साहिब ज़ादे सन केड़े सन साहिब ज़ादा जुजार सिंग साहिब ज़ादा जोरावर सिंग साहिब ज़ादा फते सिंग अते साहिब ज़ादा अजीत सिंग ठीक है आपानु पता ही है कि एना विच्चों जड़े साहिब जाधा अजीत सिंग अते साहिब जाधा जुजार सिंग ठीक है एहे दो जड़े साहिब जाधे ने एहे केड़ी लडाई दे विचे केड़े यूद दे विचे जोती जोत समाय सान चम कोड दि लडाई देविछ एनाने शहीद्दी दीती ura ng अन्नदपृर साहिब दि दूजी लडाईदेविछ शहीद्दी दीती एनानूwas इतना ओंगे देखलन सिंग और गुरुवन सिंग जीनू गूरुगरण कदो प्राप्त होई सी जदो हो नो सालां दी उमर्दे सन 1675 स्वी वीच तेहो गुर्गद्दी ते कदो तक बैठे 1788 तक तो अना दा गुर्गद्दी दा काल रहा 1675 स्वी तो लेके 1788 तक उस्तो बाद ओनाने केडे शाहर दी स्थापना किती पाउंटा साहीब अना ने गुर्गद्द साहीब वीच दशम गरंथ दी रचना किती एकता है आद गरंथ उस्तो इलावा उना ने दशम गरंथ लिख्या जोकी गुर्गद्द साहीब वीच संकली था इस टाइं ठीक है ते वार्श्री पगोती जीर की एहे ओना दी फर्स्ट रचना सी एवी प पगोती जी की उस्तो इलावा उना ने केडियां केडियां रचनावा लिख्यां बचित्तर नाटक अकाल उस्तत चंडी दिवार जाप साहब चंडी चरित्तर ग्यान प्रबोध चोवी अवतार खालसे दी महीमा सवैये अते जफर नामा एना विच्व अप्पानु पता है क उना ने एक लेटर लिखी सी औरंग जेबनू ये वी पुछा जा सकते है कि जफर नामा केडि पाशा दे विच लिख्या सी उना ने लेटर ता उना ने फारसी पाशा दे विच लिख्या सी औरंग जेबनू लेटर ते वोदा नाम की सी जफर नामा उस्तो इलावा उना ने पुछया जा सकता है कि उना दी रचनावा बारे कि गुरु ग्रन साहिब विच उना दे किन्ने आंगने मतलब किन्ने पेजीज तक उना दी बानी संकलित है तर 1403 पेजीज विच उना दी बानी संकलित है 1403 आंगने उना दी बानी दे तो उस्तों इलावा उना ने किन्ने राग लिखे किन्ने हाइम्स लिखियां उना ने 5802 हाइम्स लिखियां ने हुन आपा देख देयां कि उना ने केड़ी प्रथा शुरू किती या खतम किती ता उना ने जड़ी मसंद प्रथा चाल दी आरी सी पेला ओहो खतम किती ठीक है ओना ने मसंदप्रता खतम किती ता यह बहुत ही important question है तो अनु पुछा जा सकते हैं कि मसंदप्रता केड़े गुरु ने खतम किती सी यहां गुरु गोबिन सिंग जी ने केड़ी प्रतादा अंत किता सी ता मसंदप्रतादा नेक्स्ट है सिख्षी विच तब्दील ओना ने केड़े बंदे नू सीख तरम विच तब्दील किता मतलो सिख्षी अपनाई कि इस बंदे ने ओना दी शरण चाके ता मादो दास बेरागी ठीक है मादो दास बेरागी ने ओना दी शरण दे विच आके सीख तरम नू अपनाय उस तो बाद बहादुर्शा साल otnow this is this is a lichkeit जदा स lobbied शिण जैन्हाने सकते संगते ताल उस्ता बाद मा ने उ scarce मिस क्जिए गृष्प चुनेया आपनु पता है कि चोथे गुरु रामदास जी ने एहे जडिक गुरु गद्दी प्रथा सी ओनु अपने ही परिवार्द विच रहन्दा हुकम दिता सी कि अगला गुरु हमेशा अपना ही उत्रादिकारी चुनेया जावेगा ते जी में कि आपनु पता है कि गुर गुरु गरंद साहिव जीनु चुनेया नेक्स्ट है कि गुर्गोबिन सिंग जी कदो जोति जोत समाय सान तागुरु गोबिन सिंग जी 1788 वी विच नन देड विखे माहराष्ट्र विखे जोति जोत समाय सान जोद ओनानु एक पर ठानने चुराख बोता सी ओना दे दिल नीचे लाफ्ट साइड ते वक्खी विच जीदे करके कुछ टाइम बाद तांके खुलन करके ओना दी शहीदी होगी सी तां हो जोती जोत कदोस्मा इसान 1788 विच नंदेड महराश्ट्र विखे ते जे आपानों एदी पर्टिकुलर डेट पुछलिती चन्दी है ता गोबिन सिंग जी बारे कुछ इंपोटेंट कर लाँ हुना आपा देख लएन इस तो इलावा भी गुर्गोबिन सिंग जी ने की किता सी सब्तों इंपोटेंट सीख तरम दी कटना जड़ी सी कि ओना ने खालसापंथ दी साजना किती सी ठीक हैं सिख्री वायत वीच एह शब्द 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 танा में वन्दिता सी। किता सिखा दे छेमें गुरु गुरु हर गोबिन जी ने एहे शब्द एसे रूप विच गुरु तेग बहादुर जी वलों पटना दी संगत नू लिखे खाते विच भी मिलिया ते दूजे नंबर ते आप जे देखिये ता खालसा शब्द दा यूज की ने किता नोवें पटना दी संगत ची पार इस शब्द दा अर्थगुरु कोबिन सिंह जी वलों ती मार्च उंनिसो नकीन हे नू खंडे धी पाहुल अमरिच 두 प्रक्रिया अमगरों इस विशेश संदर्बनाल जानेया जान लगा हुँझे में कि आपान सारे नों पता है कि खालसा शब्द आपा कागे लिए यूज कर देया कि गुर्गोमिन सिंग जी ने जड़ी खालसा पंधदी स्थापना किती सी पांज प्यारे नों अमरीच चकाया सी आपानों हुझे ही पता है कि खालसा शब्द आप मीनिंग की है कि जड़ा गुर्गोमिन सिंग जी ने पांज प्यारे नों अमरीच चकाया सी उनों ही खालसा शब्द केहा जंदा है ओदे ले ही खालसा शब्द वड़ते है जंदा है हुझे आपानों आप कई वार बचपन तो तहीं पढ़ दे आ रहे हैं कि खालसा पंथ दिस थापना कदो हुई इसी विस अखी वले दिन ता ओप्शन जे विच तो अनू हो सकते हैं कि विस अखी वले दिन ना पुछके आप पुछ जावे 3 मार्च 19 नडिनवे ता तुसी याद रखना है कि 13 अप्रैल 19 नडिनवे जे ओहो ओप्शन च नहीं आदा ता तुसी की अप्रैल की मार्क करोंगे सोरी गलत प्रिंट होया है ती मार्च 19 नडिनवे याँ फिर ओप्शन दे विच तो अनू 13 अप्रैल 16 नडिनवे विदेखाननू मिलूगा ता यह सी खालसापंद ठीक है एदे विच आपा तीन गला पड़ियां कि सिखांदे छेवे गुरु गुरु हर गोबिन जी ने सबतो पहला खालसा शब्द दा यूज किता ते होना ने पूर्वी लगके दी सारी संगतली गुरु का खालसा शब्द यूज किता सी उस्तो इ सबतो पहला सी देयाराम ओहो की सी लहोर दा इक खत्री सी नेक्स्ट है तरमदास ओहो कौनसी दिल्ली दा इक जाट सी फिर है मोहकमचंद मोहकमचंद कोनसी द्वार का जो की गुजरात विच जे उत्थे दा च्हपाई रंगाई करनवला फिर है साहीबचंद कोनसी वीदर कित् кап नाटक दे विच उत्थे दा इक दास मोकम चंद साहब चंद हिम्मत राए पर बाद विच जदो खंडे दा पाहूल अम्री छक्या ओना ने उस्तो बाद ओना दे नाम दे नाल गुरु जी ने सिंग लगाता। थिक है ता एहे की बन गया पाई देया सिंग, पाई तरम सिंग, पाई मोकम सिंग, पाई साहब सिंग, ते पाई हिम्मत सिंग तो आनू इना बारे भी पुच्छा जा सकते हैं पांच प्यारे कड़े कड़े सन ते ओहो कित्थों दी सन तछलो हुना आप देखला ने कि गुर्ल गोभी सिंह जी वलो यिद लड़ाया कईया by लड़ाया तर गुर्ल गोभीन सिंह जी में, गोस्टा कई युद लड़े गुर्पीन सिंह जी ने पर वोस्ली अठ यूद्ध इंपोर्टेंट ने ना दे ते उनानों वी दो हिस्स्यां विचवंडिया गया, दो यूद्ध ऐसे सं, जड़े की उनाने, खालशा पंथ निस थापना तो पहलना लड़े, ते बाकी दे छे यूद्ध जड़े सी उनाने खाल्शा पंथ दिस कि युदु हुआ कि युदु केड़े संसली दी लड़ाई एक विछ दो लडाई लड़ाई घुमकॉर दी लड़ाई लड़ाई चुमकोर दी लडाई फीर हा लास्ट खिदु एना विच्चों अनन्दपूर साही दी लड़ाई चमकोर दी लड़ाई ते खिदराने दी लड़ाई बहुत जाधा इंपोर्टेंट ने क्योंकि एना विच्च कुछ इंपोर्टेंट कटनावव अपनियां जिस पक्षों एह बहुत जाधा इंपोर्टेंट ने ता चलो दे लड़ाई किते होई ना दौन विच ही होई अनंदपुर साहिब दा पहला युद अनंदपुर साहिब विखे ही होया निर्मो दी लड़ाई निर्मो विखे ही होई ऐसे तरह बस उल्ली दा युद भी बस उल्ली दे विच ही होया अनंदपुर साहिब दी दुझी लड़ाई अनन्दपूर साहिब विच ही होई ते चमकोर दी लड़ाई चमकोर विच कि दराने दी लड़ाई कि दराने विच ठीक है अएता चलो इजी सी हुना आपा एहे याद रखना है कि एहे लड़ाई की कदो कदो होई हमेशा तुसी कीसे विए दा टेबल नू होरीजोंटली करन दी बजाए पहला एनू वर्टिकली याद करो ठीक है फिर उस तो बाद तुसी हार एक लड़ाई नू इक्लू जेनल डिलेट कर सकते हो कि केड़ी लड़ाई कदो होई किते होई की ने विच कर होई ते होदा की रिजल्ट निकलिया ठीक है ता सब तो पहला आपा की या सब तो पहला आपा आझा तिन यूद देख देख Mortal ड़ी आझा अंजडि सब तो पहले तीन यूदसी पहला है पंगाणी दा यूद दुल्ज है न दोन दा यूद तीज है अननन्दपुरसही ता पहला यूद तय नू आपक की याद रख सकने या पंगाणी तो याद रख ता लोकानू अनन्द आज अंद है ता एही याद रखने तुसी पांग नाल अनन्द ठीक है पांग नाल अनन्द पैंथो दी पेल्ले तीन यूद याद हो जुगे पांग नाल अनन्द पांग तो हो गया पंगानी दा यूद नाल तो हो गया नदोन दा यूद ते अनन्द त हो गया अन्त्पूर स्हाइबी पहले लडाई अगले तिन केड़े केड़े न नमोगिर्टे लडाई उस्तोबाद है बसॉली लडाई फिर है अन्तूर स्हाइब लडाई यह तिन आप bên इक त्थे आध करांए निर्मो दी लड़ाई, बसॉली दी लड़ाई ते अनन्धपूर दी लड़ाई निर्मो तो आपपा की देख देयाँ निर्मो दे पिछले दो लेटरस चकने हैं तुसी मो ठीक है? मो उस्तो बाद बसॉली दे विच तुसी बस एंड अनन्धपूर धा फेर होही तृण नाल-णनंद आगया थीक है लोगवकानो पांग नाल-णनंद आजन्द है पांग-णन आणनंद आगया किसे नो पांग पीके अननंद आ गया फेर है मो बस यहत्म की के हैसी मो निर्मो दा तुसी मो वड़ चुकन है बस ओली दा बस थे अनननदपूर पूरा तक की बन गया मो बस अनन्दपूर जदो किसे ने पांग पिती उनुँ पांग नाल अनन्द आ गया मो बस अनन्दपूर ता उनुँ सिरफ अनन्दपूर साहीब नाल ही मो पह गया मो बस अनन्दपूर ते जदो किसे नुँ अनन्दपूर साहीब नाल मो पह गया ता ह्टामांग नाल अननद मो बस अननधपुर्ऌ। चमके खुद पांग नाल अनंद मो बस अनंदपुर चमके खुद ता पांग तो हो गया पंगानी दी लड़ाई नाल तो हो गया नाल तो हो गया नदोन दी लड़ाई अनंद तो हो गया अनंदपुर दी पहली लड़ाई मो तो हो गया निर्मो दी लड़ाई बस तो हो गया बसॉली दी लड़ाई ते अनंदपुर तो ता पूरह या अनंदपुर दी दुजी लड़ाई चमके खुद ता चमके तो हो गया चमकोर दी लड़ाई खुद तो हो गया खिदराने दी लड़ाई तो चलो हुना आपा देख लने कि यह लड़ायां कित्थे कित्थे लड़ियां गियां सॉरी कदो कदो लड़ियां गियां कित्थे कित्थे ता आपा देखी लेयां कि जो जो नदे नाम है उससे शार्दे विच्छी लड़ियां गियां से यह लड़ायां अने युद कदों कदों होय थी, दो होय थी, खाल सा पंथ दी स्थापना तो पहला, इट मींस 1608 इनवे तो पहला होय ए युद, तो उसी याद रखने है 1688 विच पहला युद, 1690 मतलग वोत दो साल बाद ही दुज्जा युद, ठीक है, ए दोनों इक ठे याद रखने है, 1688 थे 2 साल बाद ही 1690, हुँण उसतो बाद बाकी दे 6 युद कदों होय खालसा पंथ दी स्थापना तो बाद, कहालसा expंथ दी स्थापना आपनुपताय 169 इनवें इसी दे विच होई सी। ता औत बाद, 2 साल बाद ही 1701, 1701 दे विच की हया, अनंदपूर साहिब दा युद फिर 702 दे विच निर्मो दी लड़ाई मतलब नाल नाल लिया है 701-702 हुन इत्थे अपपा की देख्या 702 ते दो दो वार रिपीट होगा एदधा यहाद रखने है तुसी 701-702 702 फेर रिपीट होगा ठीक है एदे विच बसोली दी लड़ाई हुन दो रिपीट होगा ता 4 कंद मैं भी रिपीट होना है ता 704-704 ठीक है ते लास्ट है 705 आई होप तो अनुयाद होगा पहले दो यूद जड़े सी ओहो खालसा पंथ दी साजना तो पहलना होए ता क्यदो होए सी 1688 ते ओत्तो ही 2 साल बाद 1690 फिर बाकी दे चे यूद खालसा पंथ दी स्थापना तो बाद होए सी ता क्यासा पंथ दी स्थापना होई 1610 वे विच ओत्तो 2 साल बाद यूद होने स्टार्ट होगे 1701 दे विच होया अननन्तपुर साहिब दा यूद फिर 1702 ते दो बार रिपीट होगा ता अगला यूद भी 1702 फिर चार केंदा मैं भी रिपीट होना है ता 1704 1704 ते एंड वला 1705 तो यूद फिर इक बार देख लाने है केड़े सी यूद केड़े केड़े सी पांग नाल अनन्द मो बस अनन्दपुर चमके खुद ठीक है ता अहां होप आई होप तो आनो है तीन जड़े वर्टिकली तीन कॉलम्स याद होगे होनगे हुन आप यहे याद रखना है कि यहे लड़ाईयां किदे किदे विच होया ता यहे ल अपा देखना है कि दुजे पास से ओना दे ओपोजिट साइड ते कोन सी ओना दे अगेंस्ट कोन यूद लड़ रहा सी ता सब्तो पहला गुरुगोबिन सिंग जी दा पहला यूद की दे नल होया यह तोसी याद रखने कि राजा पीमचंद मोस्टली यूद जड़े रा पर जड़ो एह यूद खतम होया ता एना राजया दी गुरुगोबिन सिंग जी नाल मितरता पैगी सी ठीक है ता अगले यूद वीच एना पहाडी राजया ने गुरुगोबिन सिंग जी दा साथ दितता ते अगली वारे लोग मुगला नाल लड़े मुगला दे वल्लों क फोन लड़ए ğanसी एना नल आलिफ खान, पहली लड़ाई दे विच राजा पीमचंध अते पहाड़ी राजया दूजी लड़ाई दे विच राजा पीमचंध और पहाड़ी राजया गुरुगोबिन दी नाल होगी ति ये लोग मिलके की देना लड़े मुगलांद्शनिक आलिफ खान नल फिर अजड़ा राजा पीमचंद सी ए फिर गुरुजी दे अगेंस्ट हो गया ता खालसा पंथदीस थापना तो बाद ता तीजी लड़ाई जड़ी सी ओह फिर द्वारतो गुरुगोबिन सिंग्जे ने पीमचंद नल लड़ी ते पहाडी राजया नल लड है कि अफ बस लिदा युद बस लड़ी तनो अपकी याद रखना कि बस था तुसी आद रखना कि बस लीदा युदब श पीमचंद लड़े ऐसा कॉरुगोबिन सिंग्जी नल फिर उस्तो बाद अनंतपूर दी साहिब अनंतपूर साहिब दे लड़ा थे मैं तो अनुक्य तो पड़दे आ रहे हैं कि कीना निनिहा दे विच चिनवाया सी वजीर खान ने ता याद रखने आपना कि अनन्दपूर साहिब दी दुजी लड़ाई विच गुरुकोबिन सिंग जी दे अगेंस्ट कौन लड़ रहा सी वजीर खान ते ओदे नाल कई पहाडी राजे मिले ह ते लास्ट दो जड़े हैं चम कोर दी लड़ाई ते खित राने दी लड़ाई आपनु पता है फिर ओरंग जेदा राज शुरू हो गया सी उधर ते लास्ट वले जड़े यूद ने ओहों मुगल फोजा नाल ही होए गुरुकोबिन सिंग जी दे हुन आपपा देखलान न जी दी बस दो युदी ही ऐसे सन जीना विच गुरुगोबिन सिंग जी दी जित नहीं होई सी ओहों केड़े केड़े सन अनन्दपूर साहिब क्योंकि एदे विच गुरुगोबिन सिंग जी दे साहिब जादे नो नीहां चचीन वादी तक या सी उत्थ ही पता लग दै कि एदे विच ओपोजिट पार्टी जिती होगी मतलब वजीर खान जिते होगा ते उस्तो इलावा चमकोर दी लडाई दे विच भी मुगल फोजा जिती है सन ते एदे विच भी गुरुगोबिन सिंग जी दे दो साहिब जादे केड़े अजीत सिंग ते जुजार सिंग शही दो गय सन उस्तो इलावा तुसी याद रखने कि बस ओली दी लडाई जिडी है ओहो गुरु साहिब ने जिती ते ओदे विच ओनाने किस ते कब जागित्ता कम लोट दे कि ले थे ठीक हैं खिद्राने दी लडाई आपनु पते या आपा बचपन तो पड़ दे आ रहे हैं क यह दे विच की होया सी चाली मुक्तिया ने गुरु गोबिन सिंग जी दा साथ दिता सी ते उनाने इस यूद विच शहिदी दिती सी तांपां की पड़िया कि केडा यूद की ने जितिया सिर्फ सेकेंड लास्ट और थर्ड लास्ट मीस अननत्पूर साहिब और चम कोर्द लड़ाई दे विच मुगल फोस जित्ती सी उस्तों इलावा बाकी सारे यूद गुरु गोबिन सिंग जी ने जिते ते आपना देखना है कि एना विच की की विशेश होया की की खास होया तां बाकी सब दे विच ता कुछ खास होया बस से है तीन यूद याद रखने तुस लास्ट तिन किया नंदपूर साहिब दे विच की होया नंदपूर साहिब दी दूजी लड़ाई दे विच गुरु गोबिन सिंग ची दे दो साहिब जादे जोरावर सिंग अते फते सिंग नू निहां ची चिनवादित ता गया सी वजीर खान ने चिनवाया सी ते चम कौर लडाई दे विचमना दे दुजे दो सहीम जादें जंस जानी जोर्ट अ ने पांटी सिहन समेहें शहिती दिती सी तेखी दराने दी लडाई दे विच मुक्ते लंगते देश्टी सी तो चलो हुना पाड़ लनेहां जफर नामा बारे की जफर नामा की सी जफर नामा अपां पड़ेया की एक लैटर सी जेड़ी की गुर्णकोबिन सिंग जी ने औरंग जेब नू मुगल भाषा ऑरंग जेब नू लिखी सी ता यह दे विच की लिख्या ते एहे केड़ी पाशा चीसी आपपा पहला भी पड़े है एहे फार्सी पाशा दे विच लिखी सी गुर्गोबिन सिंग जी ने ता देखलने एक वर एदे नाल दी लेटेड भी इंपोर्टेंट जान करी जफर नामा फार्सी पाशा दा ठीक है होने आपपड़े है कि फार्सी पाशा विच लिख लिखी सी एहे ते जफर नामा शब्द भी केड़ी पाशा दा है फार्सी पाशा दा इस विच 111 पद ने अत्य एहे पत्तर बादशा ओरंग जेबनू गुर्गोबिन सिंग जी ने दीना जीला फिरोज सोडी फ़ अधेर वीच 113 सी अते उना ने अरंग जेव नु लिख्या सी उना ने दीना जीला फ्रीद कोत वीच कदो लिख्या उसी योई कों लेकर गया सी अरंग ते आर्म सींग्ध योई कौन उन् Gaming पड़े यासि बंदे सी पांच प्यारें चो पहले दो पाई दिया राम ते पाई तरम दास ओही लाके गये सी यह है औरंग जेब कोल जफर नामा लटर इस दी रचना उस सिमाज दोर्द विच होई जदो गुरु साहिब दे दो वड़े साहिब जाद्या दी चमकौर दी लड़ाई विच श शहीदी दिती सी ता एवे बारे ही गुरु गोबिन सिंग जी ने इस लैटर विच लिख्या छोटे साहिब जादे सरहिंद दिया दिवारां विच चेन दित्ते गए सान अते आप जी दे माता जी ने इस सदमे नू ना सहार दे हुए दाम तोड दिता ठीक है ते अपने पो खोजवलन जो अनंदपूर्च साहिव दा कीला चर्डन विल्ने तो खेनाल कितते गए हमले थे लाणत दिती अनंदपूर्च लड़ाई वीच की होया आप STEVE मुगल फोजाने की किता सी कि इनादे विच संधी होगी ऐसी ते ऊपने आपने वचंते हो पूरय ना उद्दरे उनाने बाद्ण वचं दा कच्चा आखया ठिक है हैं ता औरंगजे head मे seis देने एह जांग सिखां उपर थोप देई उनाने ओरंगजयव ने ता पेलना ओरंगजयव अते मुगल फोजा नेता एही कहा सी कि असी तो अड़ते हमला नहीं करांगे ते उनाने कीला चड़न बारे कहा पार उनाने तोखे नल सिखांदे उत्ते हमला कर देता इस कारके गुर्गोबिन सिंग जी ने एहे लैटर पर दोगेंग दिती अत्य केहा की एक कोशित किता कि अंत विच जीत उना दी होवेगी तो उना ने क्या कि युद्धोर लड़ेया जावेगा ते हुन जीत सिख्खा दी होवेगी ता इस बारे गुरु गोबिन सिंग जी ने सफर नामा लैटर विच और अरंग जेब नो गोबिन सिंग जी बारे कुछ इंपोटेंट जानकरी कि पहला उना जीवन बारे कि उना दर जनम तो लके शहिदी तक देन आपा पड़ेया कि उना ने खालसा पंथ दी स्थापना किती ते उना ने केड़े पांज प्यारे नूं खंडे दा पाहू लमरीच चकाया फिर आप आपा पड़ेया कि उना दी जड़े इंपोर्टेंट रजना है जफर नामा जो की फारसी पार्शा विच उना ने लिखी है मोगल बार्शा औरंग जेब नू औस बारे पड़ेया कि उस विच गुरु अबिन सिंग जी ने किस यूद दा या किस बारे वर्णन किता है आई ह आप दोस्तों तो अनुए वीडियो वदिया लगी होवेगी ते एह टॉपिक चंगी तरह सामझ आया होवेगा तो प्लीज इफ यू लाइक आर वीडियो देन प्लीज शेयर इट विद यो फ्रेंड्स और सब्सक्राइब आर चैनल थैंक यू